हेलो दोस्तों वैलकम तो माई चैनल पॉइंट आपर ग्लासिस तो आज हम पढ़ेंगे डिफ्रेंस बिट्वीन एम एंड उब्जेक्टिव्स तो इसके बीच में क्या है आपको इंग्लिश टीचिंग के जितने भी बच्ची है ठीक है तो उनको इंग्लिश टीचिंग अंद एक्सप्रेस दा जनरल एंड ब्रोडर परपस ओफ एजुकेशन तो यह शिक्षा के ब्रोडर का मेंस होता है बड़ा और जनरल का मेंस होता है समाने तो यह एम्स जो होते हैं हमारे वो एजुकेशन के समाने और बड़े स्तर पर या बड़े उदेश्य को हमारे सामने लाते है जो हमारे एम सोते हैं वह किस पर निरदारत होते हैं हमारे शिक्षा के बड़े पर्पस पर धिक यह होते हैं तो aims क्या होता है हमने गौर्ण्मेंट जो प्राप्त करनी है यह हमारा क्योंगा एम हो गया ठीक है उसके बाद में हम बात करते हैं तो specific purpose of curriculum तो जो objectives होते हैं यह हमारे पठ्थे करम के उपर निरदारित होते हैं यह विशेश रूप से objectives बनाए जाते हैं जैसे आज हमने हिंदी का जितना भी काम है वो हमने पूरा करना है या हमने आज जीके को पूरा complete करना है तो यह हमारा specific एक object हो गया ठीक है तो इस तरह से होता है उसके बाद में हम बात करते हैं second aim की something which you try to achieve मतलब की ऐसी जीसे आप पाने की कोशिश कर रहे हैं जिसे आप बार बार पाना चाहते हैं ठीक है तो वह आपका कहलाता है aim कहलाता है उसके बाद में होता है time limit to achieve objective जो भी होते हैं वह आपके time limit to achieve मतलब की एक limit होती है time की जिसके बीच में आपको achieve करना होता है और aim के बीच में क्या होता है कि aim प्राप्त करने के लिए आपके बास time ही time होता है इसके अंदर कोई limit नहीं होती है उसके बाद में बात करते हैं aim की aim जो होते हैं वो long term goal होते हैं वही पिछली बात जिसमें की लंबा समय होता है वो क्य यह सो ब्जेक्टिव किला या फिर आपका एम क्या हुआ अगर आप पूरी नोकरी लग जाती है ठीक है अगर आपने गोश्च प्राफ्ट कर ली तो आपके क्या हो गया लोंग टाम गॉल या फिर एम क्या लगता है उसके बाद में एम की बात करते हैं एम जो होता है वह होता कर सकते हैं मलब कि हमारा कोई भी छोटा सकाम हो उसके लिए हम उसे असानी से माप सकते हैं या उसे असानी से हम कर सकते हैं ठीक है उसके बाद में हम बात करते हैं एम की ब्रोडर एरिया ओफ एजुकेशन इस कवर्ड तो एम के अंदर क्या होता है पूरे का पूरा याद करना है जबकि एम ही क्या होता है कि आपको पूरी की पूरी बुक याद करने होती है इसके बाद में हम बात करते हैं साथ में पॉइंट की तो एम के अंदर क्या होता है एजुकेशनल प्लानिंग होती है कि बच्चे को किस तरह से बढ़ाना है ठीक है उसे किस तरह से चिक्षा बता नहीं है वो सारी की सारी चीचे एजुकेशनल प्लानिंग के उपर होती है और उसके अलावा जो अब्जेक्टिव होती है यह होती है इसके बीच में क्या होता है कि जो teacher होते हैं वो planning करते हैं कि किस तरह से बच्चे को तियार करना होता है ठीक है तो इस तरह से आप difference देख सकते हैं तो thanks for watching this video like this video and subscribe अगर आपको किसी भी topic में कोई दिक्कतारी है तो आप में comment section में बता सकते हैं thank you